नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel dynamic education, जहां दोस्तों काफ़ी दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है, लेकिन एक बहुत ही ज़रूरी विषय को लेकर आप सबके सामने आया हूं। तो दोस्तों आप सबने विश्वविद्यालय में एडमिशन ले लिया होगा, चाहे वो central university of south Bihar हो, CENTRAL_UNIVERSITY_OF_JHARKHAND हो, राजस्थान हो, तमिलनाडु हो, किसी भी यूनिवर्सिटी में आपने एडमिशन ले लिया, आपने कोर्स registration कर दिया, आपकी क्लासेस चालू हो गई, लेकिन अभी भी आपका एडमिशन कैंसिल हो सकता है अगर आपने anti ragging declaration खुद से और खुद के गार्जियन द्वारा नहीं फिलअप किया तो। तो दोस्तों बहुत से लोगों को दिक्कत आ रही थी कि विश्वविद्यालय के पोर्टल से एंटी रैगिंग कैसे डाउनलोड करें। तो एंटी रैगिंग फॉर्म फिल और डाउनलोड करने का तरीका मैं यहाँ बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको जाना होगा गूगल पे, वहाँ टाइप करना होगा W W dot anti ragging dot in. तो दोस्तों अगर एंटी रैगिंग वेबसाइट ऑफिशियल आप अपने यूनिवर्सिटी के वेबसाइट से ना खोल पाएँ तो आप W W dot anti ragging dot in आप गूगल पे सर्च करें और आपके सामने ढेर सारे ऑप्शंस खुल जाएंगे, लेकिन आपको ये तीसरा ऑप्शन चुनना होगा। जी हाँ दोस्तों, ये काफ़ी आसान तरीका है और इससे आप आसानी से कर पाएंगे। तो इसे मैं करके दिखाता हूँ कि किस प्रकार करना है। तो सबसे पहले आप इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने कुछ डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आएंगे, आपको उन सबको पढ़ लेना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आप ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपको पर्सनल डिटेल्स भरना होगा, वो मैं यहाँ आपको करके दिखाता हूँ। अपनी सारी डिटेल्स भर चुके होंगे तब आपके सामने आएगा अपने पेरेंट डिटेल्स को भरने का ऑप्शन। तो आप अपना पेरेंट डिटेल्स भरेंगे, जैसे नाम भरेंगे और पेरेंट्स का प्रेजेंट एड्रेस डालेंगे। और ये सभी डालने के बाद देखिए यहाँ पेरेंट्स का मोबाइल नंबर, पेरेंट्स का ईमेल और ये सभी चीज़ें काफ़ी ज़रूरी हैं, डालनी ही डालनी है। तो मैं ये भी करके आपको बताता हूँ। तो इस प्रकार सारे डिटेल्स भरे जा चुके हैं। अपने पेरेंट्स का नेम, एड्रेस, फ़ोन नंबर और ईमेल डाल के आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने आपका स्टेट, आपका कॉलेज का नाम, यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी किस प्रकार की है, या प्राइवेट है, सेंट्रल है या डीम्ड टू बी है, उसके नज़दीकी थाने का नाम, ये सब आपको भरना होगा और ये भी आप भरेंगे जो मैं भर के दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ सारी डिटेल्स भर दिए हैं। आपको अपने कॉलेज का फ़ोन नंबर याद रहे तो और भी बेहतर। तो कॉलेज किस स्टेट में है वो आप यहाँ लिखेंगे। फिर कॉलेज कैसा है, प्रोफेशनल है कि क्या है, वो यहाँ आपके सामने ऑप्शन आएगा। अगर एग्रीकल्चर है, टीचर ट्रेनिंग है या लॉ है या फार्मेसी है वो आप लिखेंगे, अन्यथा अदर्स लिखेंगे। फिर कॉलेज का नाम लिखेंगे, जैसा कि मैंने लिखा है यहाँ CENTRAL_UNIVERSITY_OF_SOUTH_BIHAR, वैसा आप लिखेंगे। फिर आपको बताना होगा कि क्या ये डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है, तो नो, क्योंकि CENTRAL_UNIVERSITY है ये डीम्ड टू बी नहीं हो सकती। फिर आगे अपने कॉलेज का नाम लेंगे जो इस, इस लिस्ट में मौजूद होगा, इसमें से आप चुन लेंगे जो भी यूनिवर्सिटी में आप पढ़ते हों। फिर उसके बाद अपने वाइस चांसलर यानी कि प्रिंसिपल का नाम आपको लिखना होगा, जिसमें लास्ट नेम पहले होगा। तो जैसा कि मैंने यहाँ लिखा है राठौर, उनका नाम है हरिश्चंद्र सिंह राठौर। तो यहाँ दूसरे नंबर पे फर्स्ट नेम और पहले लास्ट नेम यहाँ लिखा गया है, वो मेल है कि फीमेल है ये भी आप मेंशन कर देंगे। उसके बाद आपको कॉलेज का फ़ोन नंबर लिखना है, अगर नहीं याद है तो कोई बात नहीं, लेकिन लिखिएगा तो बेहतर होगा। और उसके बाद नियरेस्ट पुलिस स्टेशन का नाम लिख के, जैसा कि मैंने यहाँ लिख रखा है, क्योंकि नियरेस्ट पुलिस स्टेशन यही है, ये आपको मेंशन करना है। उसके बाद आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपका सामने कोर्स का ऑप्शन आएगा, तो आप जिस किसी कोर्स में हैं उसको आप चुन लेंगे, whether it is under graduate और पोस्ट ग्रेजुएट। तो मैं पोस्ट ग्रेजुएट में हूँ तो मैं पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री लिखूँगा। जहाँ दोस्तों फिर आपको कोर्स का नाम लिखना होगा, तो ये करके मैं आपको भी बताता हूँ। तो दोस्तों anti ragging form fill up करने के लिए, डिक्लेरेशन फिलअप करने के लिए आपको अपने कोर्स का नाम भी लिखना होगा। यहाँ देखिए मैंने अपना कोर्स का नाम भी लिखा। आपको अपना यूनिवर्सिटी का जो इनरोलमेंट नंबर है, यानी कि जो रोल नंबर होता है, जो registration नंबर होता है, वो भी आपको पता होना चाहिए, जैसा कि मैंने यहाँ मेंशन कर दिया है। फिर आपको अपने क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं वो भी मेंशन करना होगा, आप किस ईयर के छात्र हैं वो भी आपको मेंशन करना होगा। उसके बाद आप फिर से नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद कॉन्फिडेंशियल सर्वे आएगा, जो आप इसको मतलब आप अगर इसमें हैं तो आपको मेंशन करना होगा कि आपका कभी रैगिंग हुआ है, क्या आपने कभी रैगिंग किया है, जैसे जैसे सवालों के जवाब आपको देने होंगे, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो इस प्रकार से मैंने अपनी डिटेल्स भर दी है कि मैंने कभी किसी का रैगिंग नहीं किया और ना ही मेरी कभी रैगिंग हुई है। आपको एंटी रैगिंग का जो हेल्पलाइन नंबर है वो भी अगर आप डाल दें तो बेहतर होगा। आप गूगल पे सर्च मार लें, और चूँकि अगर नहीं याद हो तो आप वेबसाइट पे देख लें, और ना भी लिखें तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। आपको ये भी मेंशन करना होगा कि क्या आपके यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में रैगिंग होता है, तो आप ज़्यादातर नहीं मारेंगे, क्योंकि वैसे भी CENTRAL_UNIVERSITY में रैगिंग नहीं ही होती है। फिर उसके बाद और भी कुछ सर्वे होंगे जो कि ऑनलाइन एफिडेविट के लिए आवश्यक हैं, ये भी आप भर देंगे। जैसे कि मैं यहाँ पढ़ूँ तो I confirm that I have read UGC regulation and ragging, आप ज़रूर पढ़ें, यहाँ रेगुलेशन दिया हुआ है। और चूँकि मैंने पढ़ लिया इसलिए मैं सबको पढ़ पढ़ के इस पर टिक कर दूंगा। और चूँकि अगर आप anti ragging एफिडेविट डालें और उसके बाद भी आपने किसी जूनियर का रैगिंग किया और आप पर दोष साबित हो जाता है तो आपको जो कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, इसलिए ये रैगिंग ज़रूरी है। और आप इसके माध्यम से एक शपथ पत्र भी दाखिल करेंगे कि आप कभी किसी का रैगिंग नहीं करेंगे, और अगर आपके साथ रैगिंग होती है तो आप हेल्पलाइन नंबर पर या फ़ोन नंबर पे आप अपने परेशानी दर्ज करा सकते हैं। उसके बाद आप सबमिट करेंगे ऑनलाइन एफिडेविट को।
सबमिट होने के बाद ये अंडरटेकिंग कंफर्मेशन हो जाता है। और जैसा कि दोस्तों आपको दिख रहा होगा कि अंडरटेकिंग जो है वो आपके मेल पे भेजा जा चुका है। ये आप देखें अंडरटेकिंग कंफर्म हो गया है, आपके मेल पे भेजा जा चुका है और आपके पास कुछ डिटेल्स हैं, इन डिटेल्स को आप सेव कर लें। दोस्तों मैं ये सब काफ़ी गोपनीय होता है, किंतु मैं आपकी मदद के लिए दिखा रहा हूँ। ये रेफरेंस नंबर आपको नोट करना होगा और ये फ्यूचर के लिए आप रख लें, तो मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लूँगा और इसके आधार पे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, अन्यथा आपके मेल पे आ जाएगा। तो चलते हैं हम लोग अपने ईमेल आईडी पे। तो दोस्तों आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि मेरे मेल पे एक स्टूडेंट एफिडेविट और एक पेरेंट एफिडेविट आ चुका है और आपको इसका प्रिंट निकालना है। तो मैं दिखाता हूँ कि इसका फॉर्मेट कैसा होगा। उसके बाद आप इसका प्रिंट निकालेंगे और उसमें अपने डिटेल्स भर के पेरेंट्स से सिग्नेचर करवाएंगे, तो वो भी मैं दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा कि ये anti ragging affidavit आपके मेल पे आ गया है, आप इसको प्रिंट कर लेंगे। आपके लिए यहाँ पर रेफरेंस नंबर भी मेंशन कर दिया गया है और यहाँ आपके सारे डिटेल्स लिखे होंगे, आपका नाम, आपके फादर्स का नाम, आपके गार्जियन का नाम। इसी रेफरेंस नंबर की मैं बात कर रहा था जो कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे सबसे ऊपर में। उसके बाद जो भी ये क्लॉज है उसको आप ध्यानपूर्वक पढ़ें और यहाँ आप डेट मेंशन करें और यहाँ खुद का सिग्नेचर करें और इतने करने के बाद आप इसको स्कैन करके यहाँ भी आपको एक सिग्नेचर करना होगा। और ये वेरिफिकेशन है, ये आपको नहीं करना होगा। ये दोस्तों कॉलेज या यूनिवर्सिटी के जो भी एडमिनिस्ट्रेशन में होंगे वो लोग ये काम करेंगे। आपको बस यहाँ सिग्नेचर करना है, यहाँ अपना सिग्नेचर करना है और आपको तारीख मेंशन करनी है। साथ ही साथ एक और एफिडेविट है पेरेंट वाला, वो भी मैं आपको भर के दिखाता हूँ। तो एक और जो एफिडेविट था वो भी आप मैंने डाउनलोड कर लिया है। आप देखें कि इसमें भी ठीक उसी प्रकार का रेफरेंस नंबर लिखा हुआ है, किंतु ये जो एफिडेविट है वो आपके गार्जियन के लिए, यहाँ आपके गार्जियन का नाम सबसे पहले लिखा होगा, आपके इंस्टीट्यूट का नाम होगा और जो रेगुलेशन का एक्ट है वो सब मेंशन रहेगा। इसे आप ध्यानपूर्वक पढ़ लें और इसके बाद अपने गार्जियन से यहाँ आप सिग्नेचर करवाएंगे, डिक्लेरेशन की तारीख लिखेंगे, किस तारीख को ये हो रहा है, और एक और जगह आप गार्जियन से सिग्नेचर करवा लेंगे। तो दोस्तों बस यही प्रक्रिया है। इसके बाद आप इन सब का प्रिंट निकलवा के ये सारी सिग्नेचर वगैरह करवा लेंगे और उसके बाद इसको स्कैन करके जो भी जो इसके लिए तय किए गए होंगे उनको आप स्कैन करके भेजेंगे। अगर वो काम करने में लेट भी हो तो अपनी तैयारी पूर्ण रखें और ये सारी कामें कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। तब तक के लिए धन्यवाद।